नमस्कार साथियों, वर्मेंट कोले जनता के यूट्यूब चैनल पर आपका एक बार फिर से स्वागत है BSE 2nd Year Thermodynamics and Statistical Physics में हम आज बात करेंगे रेफ्रीजरेटर की इससे पहले हम इस यूणिट के अंदर कारणो इंजिन की संपोन क्रियाविदी को विस्तित रूप में पढ़ चुके हैं हम यह जानते हैं कि एक उश्मा इंजिन क्या होता है उश्मा इंजिन के कितने भाग होते हैं तथा वो गुश्मा इंजन किस कारिविदी के तहत कारिया हमें प्रदान करता है। किन-किन चरणों में चलता हुआ वो अपने को कारिय प्रदान करता है। यह हम भली प्रकार से समझ चुके हैं। कार्णो इंजन में हमने देखा था कि समस्त जो प्रक्रम है वो धीनी गती से किये जाते है उसमें हम जब पहले एक नंबर की प्रोसेस से शुरू करते हैं दूसरे नंबर की प्रोसेस थर्ड प्रोसेस फॉर्थ इस प्रकार से सभी प्रक्रमों में होते हुए हम वापस से पहल स्टिति में पहुंशते हैं, तो जो जित्रा आपको नज़र आ transmit आ रहा है, इस जित्र में हम यहां कारणू इंजिन के अगर बात करें तो हम A से चलते होई B पर एक प्रक्रम में, B से C पर दूसरे प्रक्रम में, C से D पर तीसरे प्रक्रम में और डी से ए तक वापस से चोथे प्रक्रम में पहुंस चार प्रक्रमों में होते हुए हम पूर विस्तिती में पहुंच जाते हैं तो कार्णों इंजन जहां से हम प्रक्रम को शुरू करते हैं जिस स्थती से हम प्रक्रम को शुरू करते हैं विभिन प्रक्रमों में होता हुआ वहाग उसी इस्तिती को प्राप्त कर लेता है तो हम ये कह सकते हैं कि कार्णों इंजन एक उठकरवनिय इंजन होता है ये तो भी सम्भब है जब सभी प्रक्रम धीमी गती से किये जाएं कार्णु इंजन में सभी प्रक्रम धीमी गती से किये जाते हैं इसलिए उश्मा का ख्षय नहीं होता उश्मा का ख्षय नहीं होने के और भी कारण है जैसे कि सिलिंडर जो है वो उश्मारोदी लिये जाते हैं और अन्य सारी चीज़ें हम कार्णु इंजन की क्रियाविदी में पढ़ चुके हैं, आप पुराने वीडियो को देख सकते हैं तो उश्मक्षे नहीं होता, इसलिए वो उत्क्रमणिया होते हैं तो कार्णु इंजन एक ऐसा आदर्श इंजन है, जोसे हम विप्रीत करम में भी चला सकते हैं विप्रीत करम में चलाने का आर्थ है, कि जिन प्रक्रमों से हम कार्णु इंजन को चलाते हैं, उनी प्रक्रमों को रिवर्स कर दिया जाए, उलट दिया जाए विप्रीत करम में क्या होगा कि यह इंजन जो कानों इंजन विप्रीत करम में चलाने पर क्या होगा कि T2 ताप वाले सिंख जे उश्मा Q2 ग्रांड करेगा तथा अन्यबाही आइजेंसी सें गैस पर W कारे करवाया जाएगा और कुल उश्मा Q2 प्लस W उश्मा स्वात को निश्काशित कर दी जाएगी यह उल्टी प्रोसेस है सीधी प्रोसेस क्या होती है कि एक उश्मा भंडार से Q1 उश्मा गरहन की जाती है उस Q1 का कुछ भाग W कारे में परिवर्दित किया जाता है सेश बची हुई उश्मा को सिंक को निश्काशित कर दिया जाता है अब वही प्रक्रम यदि यहाँ पर उल्ट दिया जाए तो Q2 सें उश्मा को ग्रहन किया जाएगा कार्य किया जाएगा कारे कारी पदार्थ पर जिसके कारण ली गई उश्मा और कार्य का यो Q2 प्लस W इक्वल टू Q1 उश्मा स्त्रोत को निश्काशित कर दिया जाएगा तो अगर हम कार्णो इंजिन को उलट दे तो ये रेफरीजरेटर बन जा है कार्णो इंजिन में जो भी प्रिक्रियाएं हमने की है यदि उनको उलट दिया जा रिवर्स कर दिया जाए तो हम एक रेफरीजरेटर में पहुंच आएगे हमारा जो इंजिन है वह एक रेफरीजरेटर बन जाए रेफरीजरेटर से क्या अर्थ है कि उसने निम्नताप के उश्मा बंडार से उश्मा को गरहन किया तथा उच्चताब के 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 और यहां पर W कारे किया जाता हुता है बच्चे वी उश्मा Q2 सिंक को निश्काशित कर दी जाती थी यहां पर क्या हुआ है Q2 से T2 केलविन ताप के उश्मा सिंक से उश्मा को गरण किया गया है जो की निम निताप का है उसके बाद उस निम नताब से ली गए उश्मा को T1 Kelvin उच्चताब पर स्थानांत्रित किया जाता है इस प्रोसेस क्योंकि ये प्रोसेस नियम विरुद्ध हैं ऐसी प्रोसेस सामनी तो नहीं हो सकती तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा बाहिए कारिय की आवशक्ता पड़ेगी बिना बाहिए कारिय के ये कारिय संबब नहीं है कि हम निम नताब से उश्मा को लेकर उच्चताब को स्थानांत्रित कर सके ऐसा अपने आप नहीं हो सकता इसके लिए हमें कारी करना पड़ेगा तो वो कारे भाई एजेंसी द्वारा कारे कारी पदार्थ पर किया जाता है तो यहां S पर W कारे किया गया है तब जाके उश्मा सिंक से Q2 उश्मा Q1 उश्मा में परिवर्टित करके Q1 बराबर Q2 प्लस W करके और उच्छहताप पर स्थानांतित की गयी इसके आगे हम जब कारनो करमे पड़ेंगे तो इसको बहònaphor दरीके से संज़ेंगे कि हम निम नताप से उश्मा लेके उच्छहताप को तभी स्थानांतित कर सकते हैं जब उस पर हम बाहय कारे करें यदि यहां पर बाहिये कारे नहीं किया जाएगा तो निम नताब से उच्छता पर सुमा का सनांतरन संभव नहीं है जो कार्णो का एक्रमिय दी है कार्णो चक्र जो था उसको हमने देखे हैं यहां पर रिवर्स सिस्टम में ड्रो किया हुआ है असे बी तक पहुँचते थे बी से सी तक सी से डी तक और डी से ए तक पहुँचते थे कार्णो चक्र में लेकिन यही कार्णो चक्र हमने रिवर्स कर दिया तो हम असे डी, डी से सी, सी से बी और बी से ए तक पहुँचे हैं उनी प्रक्रमों को हमने उलट दिया जो प्रक्रम हम कार्णों चक्र में सीधे रूट में दर्शाते थे तो रेफ्रिजरेटर जो हमारा साम्वानेत घरों में जो फ्रिज होता है उसका कारे यही होता है कि जो भी चीज हमने उस refrigerator या fridge के अंदर रखी है उस में से वो उश्मा को grant करेगा कौन फ्रिज या fridge का कारी कारी पता थी या fridge का system तो हमने जो भी चीज जैसे कि पानी रखा है उस पानी के अंदर जो उश्मा की मात्रा है उसको अधुशोशित करेगा fridge का system और उसको भाय वातावरण को स्थानांत्रित करेगा अब देखे जो भी चीज हमने अंदर रखी है उसका ताप्मान रखने के बाद FREED में रखने के बाद कम हो गया तो fridge के अंदर रखी हुई जो चीज है वो निमन तापकी है और बाहर वातावरण जो की उच्छताप का है तो ये जो उस्मा सिंक है ये तो हो गए फ्रिज के अंदर रखी हुई चीज S हो गया फ्रिज का सिस्टम और उस्मा स्त्रोत हो गया वाहिय वातावरण अब फ्रिज के अंदर रखी हुई चीज जो निमनताप की है उससे और उश्मा लेकर बाहिया वातावरन अर्धात उच्चताप पर स्थानांत्रित किया जाना है तबी तो जो अंदर हमने चीज रखी है जो पानी रखा है वो बर्थ बनेगा क्योंकि उसमें से उश्मा को निकालना आवशक है इसके लिए हमें फ्रिज पर बाहिय कारे करना पड़ागा और यह कारे कौन करेगा एलेक्ट्रिसिटी फ्रिज खुद कारे करेगा लेकिन कारे करने के लिए हमें बाहिया एजेंसी की जरुरत पड़ती है वो भाई एजेंसी कौन है फ्रिज का सिस्टम और फ्रिज का सिस्टम तभी चलता है जब हम उसे electricity प्रवाइट करेंगे तो यह जो W कार्य है यह फ्रिज का सिस्टम कर रहा है किसके कारण electricity प्रवाइड कराने के कारण और फ्रिज का सिस्टम उस अंदर रखी हुई चीज से उश्मा को निकाल कर उच्चता पर थाद भाहिय वातारों को सानांत्रित कर देता है इस पूरी कार्य विदी के लिए उसे कुछ न कुछ भाहिय कार्या चाहिए जो भाहिय एजेंसी अफ्तात फ्रिज खुद प्रवाइड कराता है electricity के द्वारा तो निम नताब से उच्चता पर उश्मा का सानांत्रन तभी संबव है जब वहाँ पर कोई भाहिय एजेंसी कार्य करें अन्यथा संबव नहीं है ि आफ फ्रिज रेटर की कार शता की गणना जो है वह हम कार गुंञा किसे करते हैं जिसका मानं Geass द्वारा अवसौक्षित उश्मा ibn geass पर किये गए भाहिय कारें के अनुकात के बरावर होती है तो कारे गुंञ जो है वह उच आफ्मा क्यूवन बटे भाई यह कारे W तो Q2 अपन Q1 माइनस Q2 हो जायागा क्योंकि Q2 प्लस W प्लस Q1 अब लेडिंग देखा हुआ तो यहां से हम फ्रिज के या जो सॉरी रेफ्रिजिलेटर के कारेक्षमता की गणना कर सकते हैं कार्म फ्रमे के बारे में हम अगले वीडियो में बात करेंगे